हेलो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम लोग कोई भारी भरकम थ्योरम प्रूफ नहीं करने वाले हैं, ठीक है, ना ही किसी कॉन्सेप्ट को समझेंगे, बल्कि मैथ्स की एक ब्यूटी को देखते हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग एक सम निकालना चाह रहे हैं कि let's say sum of natural number अगर हम लोग निकालें तो ये क्या आना चाहिए। हम लोग क्या कर रहे हैं, नेचुरल नंबर जो है उसका इन्फानाइटली सम निकाल रहे हैं, ठीक है। सारा यहाँ पे पॉजिटिव नंबर्स है और इसका सम हम लोग फाइंड आउट करना चाहते हैं क्या आएगा, ठीक है। और ये जो सम है इसे बोला जाता है Ramanujan summation, Ramanujan summation, ठीक है। तो ये जो सम है इसे सबसे पहले हमारे लाइक हमारे जीनियस मैथमेटिशियन Ramanujan sir ने दिया था, ठीक है। और ये जो सम आता है Ramanujan sir ने बताया कि ये negative minus one upon twelve आता है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि हम लोग पॉजिटिव नंबर्स का सम निकालेंगे जो कि एक नेगेटिव आएगा, जो कि सुनने में थोड़ा अटपटा लग रहा है कि पॉजिटिव नंबर्स को जोड़े नेचुरल नंबर्स को, जहाँ पे कहीं पे भी नेगेटिव नहीं है लेकिन सम क्या आ रहा है, नेगेटिव। तो ये कैसे हो रहा है ये हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो इसके हम लोग प्रूफ में जाते हैं। तो let's say कि ये जो सम है जो हम लोग निकालना चाह रहे हैं Ramanujan summation, इसे हम लोग एस एज्यूम कर लेते हैं कि ये फाइंड आउट करना है हम लोगों को, और ये दिखाएंगे हम लोग कि ये exactly minus one upon twelve आएगा, ठीक है। ये हम लोग निकालने वाले हैं यहाँ पे। तो इसे सॉल्व करने के लिए इससे पहले हम लोग को दो और समेशन सॉल्व करना होगा, ठीक है। Let's say एक एस वन डिफाइन हम लोग कर रहे हैं, क्या है इसमें, one minus one plus one minus one plus one minus one and so on. एक समेशन हम लोग निकाल रहे हैं जिसमें क्या कर रहे हैं, अल्टरनेट प्लस माइनस हो रहा है वन के साथ, वन प्लस में फिर माइनस में प्लस में माइनस में प्लस में माइनस में। तो अगर हम लोग इन जनरल अगर ऐसे हम लोग से भी बस पूछा जाए कि इसका सम क्या आएगा तो हम लोग क्या बोलेंगे, अगर ये इवन टर्म में रहा तो जीरो आएगा, अगर ऑड टर्म हम लोग लें तो plus minus cancel out plus बचेगा, तो इवन टर्म लें तो जीरो आएगा, ऑड टर्म लें तो वन आएगा। बट जब अगर हम लोग इसका सॉल्यूशन निकालेंगे तो इसका सॉल्यूशन क्या आएगा, हम लोग ये देखेंगे कि एस वन हाफ आ रहा है, जो जीरो और जो वन आ रहा था उसके बीच का एक नंबर, उसका जो एवरेज है वो इसका सम आएगा, ठीक है। जैसे इसे Ramanujan summation बोलते हैं, तो ये जो एस वन का सम है इसे बोलते हैं Grandi series, G R A N D I, Grandi series, इस सम को बोलते हैं ग्रैंडी। और जो इसका समेशन कितना आता है, हाफ। तो इसे पहले प्रूव करते हैं कि एस वन हाफ कैसे हो रहा है, एंड then हम लोग देखेंगे कि और एक समेशन सॉल्व करेंगे एंड then S को फाइंड आउट करेंगे। तो एस वन के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग और एक एस वन यहाँ पे ऐड कर रहे हैं इसमें। ओके, एक एस वन और ऐड कर रहे हैं, तो फिर से क्या लिखेंगे, और यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम लोग एक एलिमेंट शिफ्ट कर रहे हैं। यहाँ पे वन था तो वन यहाँ ना लिख के हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे लिख रहे हैं plus one minus one plus one minus one plus one minus and so on. क्या किया हम लोग, एक स्टेप शिफ्ट कर गए यहाँ पे। अब दोनों को ऐड करते हैं, ठीक है, दोनों को ऐड करेंगे तो ये क्या आ गया, टू एस वन। इन दोनों को ऐड करेंगे तो यहाँ पे one minus one plus one which is zero, plus one minus one zero, minus one plus one, तो इसके बाद का सारा टर्म क्या आ जाएगा, जीरो। तो two S one is equals to half, so S one is equals to half. तो हम लोग बस क्या किए, एक टर्म को शिफ्ट किए और यहाँ पे हम लोग ये देखें कि ये जो समेशन है एस वन जो कि Grandi's Series है उसका सम हाफ आ रहा है, ये हम लोग प्रूव कर दिए, ठीक है। तो ये जो है ये इटसेल्फ में एक क्या बोलते हैं ब्यूटी ऑफ मैथ है कि जहाँ पे मुझे दिख रहा था कि ये जीरो और वन आना चाहिए आंसर, बट उसमें क्या आया, उन दोनों का एवरेज आ रहा है। अब हम लोग आते हैं एस टू और एक हम लोग समेशन डिफाइन करते हैं। ये कैसे डिफाइन होगा, one then minus two plus three minus four plus five minus so on, ऐसा चलता जाएगा। क्या है, यहाँ पे नेचुरल नंबर्स ले रहे हैं हम लोग, लेकिन सारे में प्लस साइन ना हो के अल्टरनेट प्लस माइनस है, one minus two plus three minus, इस टाइप से चलता जा रहा है। और इसका समेशन हम लोग फाइंड आउट करना चाह रहे हैं। तो हम लोग फिर से क्या करेंगे, इसके साथ फिर से हम लोग एस टू को ऐड करते हैं, ठीक है, एस टू ऐड करेंगे। ओके, तो देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा। अब अगर जब हम लोग एस टू ऐड करेंगे तो इसे हम लोग यहाँ इसमें फिर से एक शिफ्ट करके लिखते हैं। So this is one minus two plus three minus four plus five and so on, ऐसा चलेगा। क्या किए, सेम एस टू को लिए लेकिन एक स्टेप शिफ्ट करके हम लोग लिख रहे हैं एंड then दोनों को ऐड कर देंगे। So this is two S two is equals to one minus two plus one which is minus one plus three minus two which is plus one minus four plus three minus one and then plus one and minus so on. तो क्या आएगा, one minus one plus one minus one ऐसे आ रहा है, जो कि मेरा क्या है एस वन है, ये पूरा क्या है, तो मेरे पास क्या आ गया two S two is equals to S one, ठीक है। इसका मतलब एस टू का वैल्यू क्या आ गया, एस वन का वैल्यू हाफ, तो एस टू का वैल्यू वन अपॉन फोर।
तो हम लोग यहाँ पे दो सम निकाले हैं अभी तक, एस वन Grandi's Series जो कि हाफ आ रहा है, एंड then हम लोग क्या किए अल्टरनेट प्लस माइनस लिए नेचुरल नंबर के सम में, और इसका सम आया हाफ वन अपॉन फोर। अब हम लोग एस को फाइंड आउट करना चाह रहे हैं कि one plus two plus three plus four plus so on क्या आएगा इसका वैल्यू। हम लोग क्या कर रहे हैं S minus S two find out करते हैं। एस में ये एस टू ऐसे माइनस कर देते हैं। सो क्या है मेरे पास one plus two plus three plus four and so on minus one minus two plus three minus four plus five minus and so on, यही है ना एस माइनस एस टू। इसे सॉल्व करते हैं क्या आएगा, तो one minus one which is zero plus two minus and minus plus हो जाएगा तो ये प्लस फोर हो गया, plus three minus three zero, फिर यहाँ पे प्लस फोर हो जाएगा एंड प्लस फोर एट, फिर यहाँ पे जीरो एंड फिर यहाँ पे ट्वेल्व आएगा एंड सो ऑन चलता जाएगा, ऐसा होगा। तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं हम लोग, फोर अगर हम लोग कॉमन कर लें तो ये क्या आ गया one plus two plus three plus four, फिर से अगेन चलता जाएगा जो कि फिर से यही सम है एस। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि यहाँ से क्या आ गया एस माइनस एस टू जो आया इसका वैल्यू आ गया फोर ऑफ एस। इसे सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। सो this यहाँ पे अपन लोग सॉल्व कर रहे हैं इसे। So four S minus S, so three S is equals to minus S two आ गया। क्या आ गया four S minus S minus S two. So S का वैल्यू हम लोग निकालें अगर तो ये आ गया minus one upon three S two, और एस टू का वैल्यू हम लोग फाइंड आउट कर चुके हैं one upon four. So S का वैल्यू क्या आ गया माइनस वन अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। तो एस क्या आ गया कि sum of natural numbers अगर हम लोग इन्फानाइट टर्म्स तक इसे अगर ऐड करें तो ये क्या आ रहा है negative of one upon twelve, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं, एक विचित्र चीज़ देख रहे हैं मैथ्स का कि sum of natural number positive numbers का सम नेगेटिव आ रहा है, ठीक है। यही है Ramanujan summation. ओके, तो इसी तरह का कुछ और कूल वीडियोस के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।